हेलो बच्चों, एक बार फिर से इस क्लास में आपका स्वागत है। और आज हम आपकी 1.3 Plant Parts and Animal Product as Food हम सीखेंगे। Plants are plants are one source of our food. Plants क्या होते हैं? सोर्स ऑफ फूड होते हैं। Which parts of a plant? A part, plants में से कौन सा पार्ट जो है सोर्स है? We eat many leafy vegetable. We eat fruits of some plants, sometimes roots. हम प्लांट के लीफ को हम खा सकते हैं, हम प्लांट के फ्रूट को हम खा सकते हैं, हम प्लांट के रूट को भी हम खा सकते हैं। कई बार आप लोगों ने देखा होगा जब पापा जो है बाज़ार से कुछ भी चीज़ लेकर आते हैं और वो अगर वेजिटेबल्स रहा तो आप गेस कर सकते हो कि वो कौन-कौन से पार्ट हैं। तो लीफ, जैसे कि आप कैबेज, अगर पापा जो है कैबेज अगर लेके आए तो कैबेज जो है आ, कैबेज प्लांट का लीफ है। फ्रूट, अभी आप मैंगो आप खा रहे हो तो मैंगो फ्रूट हो गया। रूट क्या हो गया आपका? कैरेट, जो गाजर जो होता है, है ना, तो गाजर जो है आपका रूट हो गया। तो ये सारे जो है किसी भी प्लांट के पार्ट्स होते हैं और उसको हम खाते हैं। तो किसी भी, जैसे कि हम आगे देखते हैं, sometimes roots, sometimes stem and even flowers. Have you ever eaten pumpkin flower? Pumpkin flowers dipped in a rice paste and fried. हम पंपकिन फ्लावर जो है उसके लीव्स को भी हम, फ्लावर्स को भी हम खाते हैं। Some plants have two or more edible parts. कई जो प्लांट्स होते हैं उसमें ये सारे जो पार्ट्स हैं, लीफ, फ्रूट, रूट, इन सबको हम खा सकते हैं। तो हमको इस बात को समझना है कि किसी भी रूट्स के, किसी भी प्लांट्स के, सॉरी, किसी भी प्लांट्स के जो पार्ट्स जिनको हम खा सकते हैं उसको हम एडिबल या इटेबल पार्ट्स कहते हैं। हम क्या सीख रहे हैं? इटेबल और edible parts of a plant, of a plant. तो इटेबल और edible plants, edible parts of the plant क्या है कि किसी भी प्लांट के जो पार्ट हम उसको खा सकते हैं, पार्ट मतलब उसके लीफ हो गए, फ्रूट्स हो गए, रूट हो गए, या उसके स्टेम हो गए, या फ्लावर हो गए, तो जो जिस पार्ट को हम खा सकते हैं उस पार्ट को हम क्या कहते हैं? इटेबल और एडिबल पार्ट्स हम कहते हैं।
Okay, अब यहाँ पे एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी नंबर 5। यहाँ पे आप देख, देखो कि take some dry seeds of moong और चना। मूंग और चना का जो, अ, सूखा हुआ जो बीज है उसको आप ले लो। Put a small quantity of seeds in a container filled with water. अब उस सीड को लेकर, चना या मूंग के सीड को लेकर आप एक कंटेनर में पानी भर, भर लो और उसमें उसको भिगा दो। Next day drain the water completely and leave the seeds in a vessel. आप पानी को उसमें से निकाल दो और, अ, सीड जो है उसको उसी में रहने दो। Wrap them with piece of wet cloth and set aside. अब उसको गीले कपड़े से बांधकर कुछ देर के लिए, एक दिन के लिए हम उसे रख देंगे। The following day, आने वाले दिन पे, do you observe any changes in the seed? क्या हमको, अ, उस सीड में, भीगे हुए, अ, सीड में कुछ चेंजेस, कुछ परिवर्तन दिखाई देता है? A small white structure may have grown out of these seeds. If so the seeds have sprouted. हम देखते हैं कि ऐसा करने से जो चना जो होता है, जो मूंग होता है, उसमें अंकुर निकल जाता है। तो उस अंकुर को हम क्या कहते हैं? स्प्राउटेड बोलते हैं। अंकुर जो है स्प्राउटेड कहलाता है। और अगर नहीं निकला है, if not, wash the seeds in water, drain the water and leave them aside for another day. और अगर नहीं निकला है तो उसको एक दिन के लिए और हम उसको कवर करके हम रख देंगे, तो अगले दिन जो है निश्चित रूप से उसमें से, अ, अंकुर जो है वो निकल जाएगा। After washing these sprouted seed, अंकुर, अब उसके बाद अंकुरित चने को, अंकुरित बीज को हम खा सकते हैं। You can eat them. They can also be boiled, उसे हम बॉइल्ड भी कर सकते हैं। और अगर हम उसमें कुछ स्पाइसेस अगर हम डाल देंगे तो उससे टेस्टी हमको, अ, फ्लेवर हमको मिल जाएगा। Do you know where honey comes from? अब हमको इस बात को समझना है कि जो हमारे जो शहद हैं वो कहाँ से आते हैं। How it is produced, शहद जो है कैसे बनते हैं। Have you seen a bee hive where so many bee, bees, uh, keep buzzing about? Uh, आपने कभी मधु के, मधुमक्खी की छत्ते यहाँ पे पिक्चर में हम देख रहे हैं कि एक छत्ता है और यहाँ पे बहुत सारे मधुमक्खी जो है वहाँ पे इकट्ठे हैं। बीज कलेक्ट, uh, nectar, uh, sweet juice होता है, uh, जिसको हम नेक्टर कहते हैं, फ्रॉम फ्लावर्स। अब ये जो बीज जो होते हैं, मधुमक्खियाँ क्या करती हैं कि, आ, पेड़ों में जो पाए जाने वाले जो फ्लावर जो हैं, पेड़ों के जो या पौधों के जो फ्लावर हैं उसमें पाए जाने वाले स्वीट उसके जूस जो हैं उसको वो चूसते हैं, जिसको हम नेक्टर कहते हैं, और उसको कन्वर्ट it into Honey, और उनको बदल कर हनी वो फॉर्म करते हैं। And stored it in their hives, और ये जो हाइव जो ये जो छत्ता जो है उसमें वो धीरे धीरे क्या करते हैं, उसको इकट्ठा करते रहते हैं। Flowers and their nectar may be available only for part of the year. So bees store these nectar for their use all through the years. अब जो फ्लावर के जो नेक्टर्स जो हैं, जो स्वीट जो जूस जो हैं, वो एक एक विशेष सीज़न में ही मिल सकते हैं। तो इसलिए हनी जो है वो क्या करता है कि जब वो सीज़न रहता है, जब फूल, जब पौधों से फूल निकलता है, तो उस समय जो फूल में से उस नेक्टर को वो चूस कर इकट्ठा करके वो क्या करता है, इस अपने छत्ते में उसको इकट्ठा करते रहता है। और ऐसा करते करते उसका जो हनी बी हाइव्स जो है वो फॉर्म हो जाता है। और इसी नेक्टर से जो स्वीट जूस जो फॉर्म होता है उसको हम हनी कहते हैं। अब हमको समझना है कि what do animal eats. Do you have cattle और pet that you take care of. आपके घर में कोई गाय या कोई ऐसा पेट है जैसा डॉग है, अ डॉग, कैट, बफेलो और goat, you will then surely be aware of the food. अगर आपके घर में होगा तो आपको निश्चित रूप से ये पता होगा कि वो क्या खाते हैं। The animals eats. What about other animal? Have you ever observe what squirrel, pigeon, lizard और small insects may be eating as their food. अब आप कल्पना करिए कि जो पिजन जो होते हैं, जो गिलहरी स्क्वायरल्स होते हैं या लिजर्ड जो छिपकली जो होते हैं, वो क्या खाते हैं। यहाँ पे गिलहरी में आप देख रहे हो एग्जाम्पल्स। अब एक्टिविटी जो है 1.5 आपके टेबल में है। आपको यहाँ पे name of animal and food of animal eats, यहाँ पे एक चार्ट दिया हुआ है जिसमें बफेलो क्या खाता है उसका यहाँ पे मेंशन है। तो बफेलो क्या खाता है, ग्रास खाता है या फिर वो ग्रेन खाता है। कैट स्मॉल एनिमल को खा सकता है, बर्ड्स को खा सकता है और वो दूध वो पी सकती है। रैट, रैट क्या खा सकता है, कीड़े जो मकोड़े जो रहते हैं उनको वो खा सकता है। आ, कई बार आप देखोगे कि घर में वीट जो होता है, राइस जो होता है उसको भी, या वो जूतों को काट देता है, पेपर्स को खा लेता है, है ना। लायन, लायन क्या खाता है, जो छोटे जो एनिमल्स होते हैं हंटिंग करके उसको वो खा सकते हैं। तो ये ऐसा एक लिस्ट है जिसमें आप इसको आप फॉर्म कर सकते हो।